तो नमस्कार सत्यों कैसे हो आप सब आसा करते हैं कि आप सो बहुत यह अच्छ हो आज मैं लाया हूँ आप लोग को इस जगह पे जहां पर आज आप लोग मेरे पीछे बैक ग्राउंड में देख रहे हैं आप मटर की खेती होती है और यहां पर देख सकते हो आप लोग मटर क जो तूट रही है तो आपको आज यहां के मटर के जो किसान है उनसे कुछ बातचीत कराएंगे और दिखाएंगे आप लोग को किया पर माटर की पैदाबार कैसे होती और मटर भिक निकली कहा जाती है और क्या भाव में भिकती है तो बेक केमरे से करेंगे इंसे बात क्या अब याप गाएंगे यह जग यह चांदपूर कौंसे जले में पड़ता है इस टिक कासकंश यह मैं देख रहा हूं यहां पर बहुत सारी बीड़ लगी हुए एक किस यह कौंसी यह क्या चीज है यह क्या है यह मतारा एपी 3 कौंसी आई एपी 3 अचा यह यह जो बाई होती अच्छा तो यह आपने यह मतर की ती तो इसको अपने इसको यह मतलब यह जो लड़ लगी हुए इसको काम किया जा रहा है इसको आप बैकनी के लिए कहा ले जाते है बैकने के लिए यह जाते हैं दिल्ली लोकल मंडी मोहनपोर वह भी जाती है अच्छा तो इसका क्या रइड मिल पाता है आपको वेट 10 रुपए से 20 मिल जाए 15 मिल जो मंडी के रेट के ऊपर होता है इसको आप मतलब किस परकास से को भी रइक करके ले जाते हैं चाहली में लेके जाते हैं और यहां तो आप लोग देख पा रहे हैं और यह मटर है आपको यह मिर्च नहीं देखी कि मेर्च जैसी लगती है पर यह मटर है और यह खोले के दिखाए इसमें दाना वगएरा कैसा क्या है यह जो सब्जी मटरल पड़ती है यह माल बहुत अच्छा है तो चाचा यह बताइए आप एक बार अपने आपे आलू के कम होते हैं यह आलू भी होता है इस पर थोड़ा बीज बहेगा था इसलिए थोड़ा कम लगा है वैसे आलू की मात्रा भी बहुत होते हैं अच्छा है मतलब बीज मतलब थोड़ा बिसेज बहुत ही महेंगा था लोगोंने कम लगाया तब भी कम नहीं है तो यह दर मतर की जो मतलब मतर निकाला जा रहा है पैंट से आपको बोबी दिखाते हैं किस परकास से निकाला जा रहा है तो आईए मेरे साथ बने रहेगा वीडियो में आपको दिखा देते हैं किया कर रहे हो दादा क्या कर रहे हो अच्छा तो यह क्या चीज है यह मतर है यह अच्छा तो इसका मतलब यह एक पेड़े में कितने हो होते है कितने होते हैं पेड़े में इसके फ़ल आप तो इसको मतलब निकाल लाएं तो आपको तो पता ही होगा कितने फ़ल होते हैं हमने तो इसलिए आपको चूच किया कि आप इतने बुझरेक हैं आपको सब पता होगा आप तो बता ही ने रहे हम तो मानते हैं तो अभी से मनोज तो हमारे साथ हैं आलू किसान भाई यह हमारे साथ में तीन भाई हैं सबसे पहले में आप लोग से यह पूछना चाहेंगे कि हर जगह साड़े तीन सो रुपए चारत रुपए प्रत कट्टा के सबसे बिक्राए पर आप लोग इस जगह पे रहके भी मतलब सब ग्रामीड चेतर में और साड़े चारत रुपए भी मतलब बेच देते हैं और यह सब मतलब इसका काड क्या वाई मतलब थोड़ा बिस्तार में समझाएंगे फड़का चोटे मोटे डीलर होते हैं जो हाँ हाँ चोटे मोटे रखे के बेचता हैं जो सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आप लोगों को फाइदा रहता है तो आप लोगों को फाइदा रहता है अगर सब्सक्राइब तो फिर मजब लेंगे नहीं इतना मैंगा वह नहीं लेवाएंगे विचारे थोड़ा बहुत तो ले लेंगे अच्छा अच्छा यह आपके हम चैतर में देखना है जहां भी आलू है यह सब दोती बगएरा क्या इसका लगाने का क्या सिस्टम देख पारे आप लोग पूरे खेत में इधर मुझे मतलब आपको केमरा दिखा रहें गुमा के और पूरे खेत में आपको एक पर्दा टाइप का नजर आएगा यह क्या चाचा इसका सिस्टम यह सुवर नहीं आते से सुवर सब खोद के बेकार कदेंगे अच्छा इसका मतलब यह आप आपको काभी मेंद करना पड़ता है सब करने के लिए एक तीन सो दोती आपको लाना पड़ा मतलब अच्छा वी सुवर इस रूपया के रेट में प्रहत हैं प्रत होती बीस रूपया फिर मसीन से चालाई कश्वाइए यह तब फिर जे लकड़ी गाड़े के एनपर मतलब हम देख रहे हैं पहले तो आपके चेतर में आलू बहुत कम होता है तो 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 मतलब कम होगा फिर उसका मतलब सुरच्छा का वजलाका गई रखें आप लोग ने चले ठीक है बात करने के लिए धन्दबाद और मिलेंगे किसी दूसरे भाई में दूसरे वीडियो में किसी भाई से आप लोका नाम क्या भाया नम बाता है यह कौन सी जगह वाङया आपके चेतर में आलू प्त रहें चासह चासद रुप्या इस थाड़ा थी तीन जो अच्छा चाँट सोठे मिसे पाऊने पान्सुर रुप्या है अच्छा जाज़ थी